बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस चैनल पर दोस्तों। Pregnancy जब कंसीव होने वाली होती है, खासकर जब implantation होने वाला होता है, यानी कि गर्भाशय की दीवार पर एम्ब्रियो आरोपित होने वाला होता है, तो कुछ समय पहले से ही आपको ये सारे लक्षण दिखने शुरू हो जाएंगे। बहुत सारी महिलाएं तो नोटिस नहीं करती हैं क्योंकि वे ये जो लक्षण होते हैं काफ़ी बारीक होते हैं, सबको समझ में नहीं आता है। ये उन्हीं महिलाओं को समझ में आएगा जो महिलाएं अपने शारीरिक लक्षण की तरफ काफ़ी ज़्यादा गौर करती हैं, काफ़ी तत्पर रहती हैं जानने के लिए। छोटी सी छोटी चेंज उनको पता चल जाता है कि बॉडी में क्या हो रहा है, तो वो महिलाएं ईजिली पता कर सकती हैं कि उनके बॉडी में एम्ब्रियो इम्प्लांट हो रहा है या इंटरनली कुछ ना कुछ ज़रूर हो रहा है। तो क्या होता है, जैसे ही implantation होता है महिलाओं को कुछ ना कुछ लक्षण दिखने या लक्षण आने शुरू हो जाते हैं। ये गर्भाशय की दीवार है और यहाँ पे बच्चा इस तरीके से इम्प्लांट होगा। कई महिलाओं के implantation के दौरान बॉडी का जो टेम्परेचर है वो बढ़ जाता है हल्का सा। अब बॉडी का टेम्परेचर काफ़ी हल्का सा मैंने बोला कि बढ़ा होता है, आधा डिग्री या एक डिग्री का बढ़ोतरी होता है। तो इसमें ऐसा नहीं होगा कि आपको फीवर लग जाएगा या फिर बॉडी बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगी। हाँ, जिस तरीके से पीरियड्स के दौरान भी काफ़ी गर्म रहती है बॉडी, काफ़ी वार्म रहती है, उस तरीके से भी नहीं होगी, ये काफ़ी हल्का होगा। लेकिन ये एक इशारा होता है कि implantation हो रहा है। बॉडी के टेम्परेचर में काफ़ी 24 घंटे ये जो टेम्परेचर है ये बना रहता है, 24 से लेकर 36 घंटों तक। जब जब तक implantation होता रहता है तब तक आधा डिग्री या एक डिग्री का बढ़ोतरी आपके टेम्परेचर में यानी बॉडी बेसल टेम्परेचर में आपको नज़र आएगा। उस घंटे आपको हल्का सा या फिर काफ़ी ज़्यादा थकान जैसा महसूस होगा। थकान इन द सेंस कहें कि कुछ आप काम कर रही हैं, काफ़ी जल्दी थक जा रही हैं, काफ़ी लेजीनेस भी कह सकते हैं। कहीं बहुत ज़्यादा थकान होती है तो लेजीनेस हो रही है, आलसी आलसीपन आ रहा है कि आज दिन कैसा है, बहुत ज़्यादा आलसी लग रहा है, लेज़ी फील हो रहा है। लेकिन वो थकान होती है, बॉडी काफ़ी थकान होने लगती है, काफ़ी स्वेटिंग होने लगती है, आपको पसीने बहुत जल्दी आने लगते हैं। एसी कूलर में भी कई बार आप काम कर रहे हो लेकिन बहुत जल्दी पसीने आने लग रहे हैं, थक जा रहे हो, तो ये भी implantation के दौरान होता है। ब्रेस्ट में हल्का सा टेंडरनेस फील होगा, हल्की सी बिल्कुल क्रैम्पिंग फील होगी, या क्रैम्पिंग अगर नहीं भी है तो हेवीनेस फील हो सकता है किसी एक ब्रेस्ट में या फिर दोनों ब्रेस्ट में आपको हल्का सा बिल्कुल भारीपन महसूस होगा, जिसे कहेंगे कि वो सेंसिटिव हो जाता है उस वक्त, काफ़ी सेंसिटिव हो जाता है जब implantation होते रहता है, तो हल्का सा भारीपन होगा, बहुत ज़्यादा क्रैम्पिंग महसूस नहीं होगी। निप्पल्स में हो सकता है कि हल्का सा इचिंग जैसा फील हो, खुजली जैसा फील हो। इंटरनली जब भी कुछ होता है तो हार्मोन्स पे इसका असर तो पड़ता ही है, और जब हार्मोन्स पे असर पड़ेगा तो ब्रेस्ट में हल्का फुल्का चेंज नज़र आएगा, यानी भारीपन महसूस हो सकता है, हल्का सा ब्रेस्ट में इचिंग भी महसूस हो सकता है, या निप्पल्स में बिल्कुल आपको सेंसिटिवनेस फील होगा या इचिंग खुजली जैसा लगेगा। तो इन बातों पे ध्यान देना कि जब भी Ovulation होता है या पीरियड होता है तो ब्रेस्ट में आपको लक्षण दिखते ही दिखते हैं। तो implantation भी जब होता है तो ये हल्का सा लक्षण दिखेगा, और Pregnancy में तो बहुत सारे ऐसे ब्रेस्ट में चेंजेस होते हैं जो कि आपको खुल के नज़र आने लगते हैं। इम्प्लांट होने के दौरान हल्का सा दर्द महसूस होता है, पेट के निचले हिस्से में वो हल्का सा दर्द महसूस होगा, पीरियड के जैसा बिल्कुल भी दर्द नहीं होगा या लगातार आपको दर्द नहीं होता रहेगा। आप सोच रहे हो कि जैसे पीरियड्स के दौरान क्रैम्पिंग शुरू होता है, दो से तीन दिनों तक रहता है, या कई महिला को पूरे पीरियड भर भी हल्का हल्का क्रैम्पिंग होता है, तो बिल्कुल भी नहीं। या तो उसी कुछ घंटे महसूस होगा या फिर आपको आएगा और चला जाएगा, या फिर एक से दो दिनों तक ही रहेगा। हल्की सी ब्लीडिंग स्पॉटिंग जैसी होगी, बिल्कुल स्पॉटिंग या ब्राउन डिस्चार्जेस, डिस्चार्जेस में हल्का सा ब्राउनिश टाइप का आपको ब्लीडिंग के कुछ फॉर्म नज़र आएंगे, तार जैसा आपको नज़र आएगा ब्राउनिश टाइप का, तो ये भी आपको नज़र आएंगे। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करते जाएं। धन्यवाद।